हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप लोग सब। मैंने कुछ पॉइंट्स लिख रखे हैं, पाँच छः पॉइंट्स हैं इसमें, और मैं एक एक करके सारे पॉइंट्स को आपके सामने डिस्कस करूँगा कि अभी जो सिचुएशन चल रही है, जितने भी नीट एस्पिरेंट्स हैं अभी जो कि घर पे हैं, वो किस तरह से पढ़ाई करें और अगली बार अच्छा परफॉर्म करने के लिए आ, कौन सी स्ट्रेटजी अपनाएँ। सबसे पहली बात तो आ, अभी स्टूडेंट्स में ये सबसे ज़्यादा कन्फ्यूज़न देखने को मिल रहा है कि आ, इतना टाइम हो गया, इस बार आ, नीट भी बहुत लेट हुआ, तो उनमें कन्फ्यूज़न है कि कोचिंग लें या नहीं लें। तो जिन लोगों ने पहले कोचिंग ले रखा था उनके लिए कोचिंग ज़रूरी नहीं है, उनको तो आइडिया है ही कि किस तरह से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, उनके पास सारे पुराने नोट्स होंगे, सारे स्टडी मटेरियल होंगे कोचिंग के, तो उनको तो सिर्फ एक बार और अच्छे से गो थ्रू करना है, तो उनको तो अभी कोई ज़्यादा कोचिंग के लिए सोचना ही नहीं है। बेटर तो ये होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा सेल्फ स्टडी करें और घर पे ही रह करके अच्छे से तैयारी करें। अब सेल्फ स्टडी में ये भी एक बात सामने आती है कि सेल्फ स्टडी करें तो क्या चीज़ फॉलो करें, मतलब कौन सी किताब फॉलो करें। N C R T, I will suggest only N C R T, just stick stick to the N C R T. कोई दूसरी किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। NEET is all about N C R T and questions are being asked from N C R T only. तो आपको एन सी आर टी से को ही फोकस करना है, बाकी स्टडी मटेरियल्स तो हैं ही कोचिंग्स के। अच्छा, जिनके पास स्टडी मटेरियल्स नहीं है या जिन्होंने खो दिया या दे दिया किसी को, तो वो ऑनलाइन मंगवा लें। बहुत जगह स्टडी मटेरियल मिल रही है अच्छे अच्छे कोचिंगों की, तो आप मंगवा भी सकते हैं। और आगे एक बात ये भी आती है कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में कि प्रॉब्लम्स कैसे सॉल्व करें। पढ़ाई करेंगे तो प्रॉब्लम्स तो आएंगी, तो उनको कैसे सॉल्व करें। तो my dear friends, online study, online आप बहुत अच्छे तरीके से अपने प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व कर सकते हैं। कैसे? यूट्यूब पे ही या अदर प्लेटफॉर्म पे ऑनलाइन बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस हैं, चार चार घंटे के, पाँच पाँच घंटे के। एक वीडियो मैंने देखा था अभी कुछ दिन पहले, पच्चीस घंटे की वीडियो थी वो, जिसमें कि पूरी फिजिक्स अच्छे से पढ़ाई हुई थी, बहुत अच्छे से पढ़ाई हुई थी। तो आप उस चीज़ को सर्च करें और देखें कि कहाँ से आपको फ़ायदा मिल सकता है। दूसरी चीज़, आप ऑनलाइन स्टडी पे ध्यान दे सकते हैं और जैसे जैसे आप स्टडी करते जाएंगे, आपको अगर प्रॉब्लम्स प्रॉब्लम्स आती है तो आप गूगल भी कर सकते हैं। तो इन चीज़ों पे आपको ध्यान देना पड़ेगा।
और घर पे पढ़ाई करने का एक सबसे बड़ा जो मेरे को प्रॉब्लम लगता है वो ये कि टाइम वेस्ट होता है। इसमें कोई डाउट नहीं है कि टाइम वेस्ट नहीं होता है, टाइम वेस्ट डेफिनेटली होता है। पर आपको क्या करना है, आपको फोकस्ड रहना है। आपको 10 घंटे की टाइट शेड्यूल पढ़ाई के लिए बनानी ही होगी, in spite of what the situations are. आपको ये करना होगा। आप अपने आप को एक रूम में कैद कर लें अगले तब तक के लिए जब तक कि नेक्स्ट टाइम नीट नहीं आ जाता। और देखा तो यही जा रहा है कि अगली बार नीट अपने टाइम से ही, एनटीए अपने टाइम से ही नीट एग्ज़ाम लेगा, लेकिन अगर महीने दो महीने का हेर फेर भी होता है तो आगे एक्सटेंड ही होगा एग्ज़ाम, पीछे तो नहीं होने वाला है। इसलिए आपके पास छः महीने तो कम से कम हैं अभी, तो आप इन छः महीनों में बहुत कमाल कर सकते हैं। और फ़ायदा उनको ज़्यादा मिलेगा जो रिपीटर्स हैं। फ्रेशर्स को तो उतना फ़ायदा नहीं मिलेगा क्योंकि फ्रेशर्स को तो ज़्यादा फ़ायदा कोचिंग वगैरह से ही मिलती है, पर रिपीटर्स को बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा सेल्फ स्टडी करके घर पे ही। मैं सजेस्ट करूँगा कहीं मत जाइए, आपके पास लिमिटेड टाइम है, सोर्स भी आपके पास है ही, उसका अच्छे से इस्तेमाल कीजिए और घर पे ही रह करके 10 से 12 घंटे की टाइट स्टडी लीजिए, रिजल्ट अच्छा होगा। All the best, thank you.